Hello friends, I am Sunita and welcome to my channel EDIFY, and today we are going to read a chapter The Midnight Visitor और, और यह आपकी बुक फुटप्रिंट्स विदाउट फीट में लगी हुई है। यह थर्ड चैप्टर है और इस स्टोरी यह स्टोरी एकदम अलग इसलिए है क्योंकि यहाँ पे जो डिटेक्टिव है जिसकी हम इमेज रखते हैं कि डिटेक्टिव कैसा होना चाहिए, फिट होना चाहिए, हेल्दी होना चाहिए और थोड़ा सा विटी होना चाहिए, जो उसकी अपीयरेंस है ना हमारे दिमाग में, उस अपीयरेंस से यह जो डिटेक्टिव है इस स्टोरी का वह क्वाइट डिफरेंट है। सो, इसलिए यह जो चैप्टर है या जो स्टोरी है बहुत ही इंटरेस्टिंग है। और इसमें और एक डिटेक्टिव है उसके ऑडिबल, जो यहाँ पे मेन जो डिटेक्टिव है ऑडिबल, उसके अगेंस्ट में जो एक डिटेक्टिव है मैक्स। अब वह हम यहाँ पे देख देखेंगे कि ऑडिबल जो है मैक्स को आउटविट कर पाते हैं या नहीं, उसको चकमा दे पाते हैं या नहीं, क्योंकि ऑडिबल है बहुत मोटे से, ज़्यादा मोटे हैं और बोलने का उनका जो टोन भी है वो भी अजीब सा है, इसलिए यह स्टोरी बहुत ही इंटरेस्टिंग है। Let's read the chapter. Chapter's name is The Midnight Visitor and there is a Ausable जो कि मेन कैरेक्टर में है यहाँ पे। Ausable, a secret agent, is expecting to get a very important report. अब ऑसिबल क्या है, एक सीक्रेट एजेंट है, ठीक, गवर्नमेंट के एक एजेंट है, and is expected to get a very important report, और उनके पास एक बहुत ही इम्पोर्टेंट रिपोर्ट है। एंड अनदर सीक्रेट एजेंट, और एक अन्य सीक्रेट एजेंट हैं जो कि है Max, threatens him with a pistol, वह उनको पिस्टल से डर, डराते हैं, एंड डिमांडिंग द रिपोर्ट, और एक रिपोर्ट की डिमांड करते हैं जो कि ऑसबल के पास है। डज ऑसबल आउटविट हिम, क्या ऑसबल उनको चकमा दे पाते हैं? यही हम स्टोरी में देखने वाले हैं। Let's start the chapter. Ausable did not fit any description of a secret agent Fowler, uh, Fowler had ever read. Fowler ने अभी तक जो भी पढ़ा हुआ है कि एक डिटेक्टिव जैसा होना चाहिए, उस, आ, उस मतलब उस सोच में वह ऑसिबल जो है फिट नहीं बैठते हैं। Did not fit any description, any वर्णन जो है of a secret agent. Fowler ने जो भी अभी तक मतलब जिस भी सीक्रेट एजेंट से वह मिले हैं, जैसे कि सीक्रेट एजेंट्स क्या होते हैं, फिट होते हैं, हेल्दी होते हैं, विटी होते हैं, ये सारी चीज़ें होती हैं। लेकिन ऑसिबल क्या है, फैटी है, मोटे से हैं। मतलब जो भी फॉलर ने आज तक मतलब सोचा है कि एक जो डिटेक्टिव है उसका जो अपीयरेंस होना चाहिए, वो चीज़ उनको ऑसिबल के पास नहीं मिलता है, ठीक। तो यहाँ पे जो यहाँ से आप अर्थ निकालेंगे तो निकलेगा फिर Fowler had ever read, Fowler ने अभी तक जो भी रीड करा है, जो भी पढ़ा है या फिर जो भी एक्सपीरियंस किया है, तो ऑसिबल did not fit, Ausable उस चीज़ में फिट नहीं बैठते हैं, एनी डिस्क्रिप्शन, कोई भी उनका डिस्क्रिप्शन फिट नहीं बैठता है इनके लिए। And following him down the musty corridor of the gloomy French hotel where Ausable had a room. अब जहाँ पर ऑसिबल ने एक रूम ले रखा है तो फॉलोइंग हिम डाउन, अब फॉलर क्या है, ऑसिबल को फॉलो करते हुए जा रहे हैं। Musty corridor, musty means having a stale, मतलब थोड़ा सा बदबू जैसी आ रही है, बासी बासी कुछ बदबू आ रही है। Of the gloomy French hotel, gloomy means बहुत थोड़ा सा डरावना टाइप का, डार्क फ्रेंच होटल है, मतलब पुराना धुराना होगा, ठीक है, उस तरह का वहाँ पे रूम को जाने का रास्ता है। And, uh, Fowler felt let, let down, Fowler उनको क्या करते हैं, पीछा, मतलब उनके पीछे पीछे जाते हैं। It was a small room, अब उनका रूम क्या है, स्मॉल है। On the six and top floor, और सिक्स फ्लोर पर, फ्लोर पर है जो कि टॉप फ्लोर है। And scarcely a setting for a romantic adventure, और बहुत मुश्किल से ही उसमें कुछ भी रोमांटिक एडवेंचर किए जा सकते हैं। रोमांटिक मीन्स इमेजिनेटिव, क्योंकि अब फॉलर क्या है, एक राइटर है, राइटर हमेशा इमेजिन, इमेजिनेशन में रहता है, इमेजिनेशन करता है और थोड़ी सी चीज़ों को बहुत ज़्यादा इमेजिनेशन में बदल देता है। तो यहाँ पे फॉलर को कोई भी चीज़ ऐसी नहीं दिख रही जिसके, जिससे वह कुछ इमेजिनेटिव कर पाए या बना पाए। Ausable was for one thing fat, very fat, and then there was his accent. Ausable was, अब ऑसेबल यहाँ पे कैसा है यह हमें पता चलेगा। Ausable was for one thing, क्या है वह, फैट है, वेरी फैट, मोटा है और बहुत मोटा है। एंड then, और फिर देयर वॉज हिज एसेंट, और एसेंट मीन्स उसका जो बोलने का तरीका है। दो ही स्पोक फ्रेंच, अब उसकी बोलने का तरीका क्या है, he spoke French and German passably, वह इस, वह बोल लेता है फ्रेंच और जर्मन बोल लेता है, लेकिन पैसिवली, पैसिवली मीन्स काम चलाओ बोल लेता है। And he had never altogether lost the American accent he had brought to Paris from Boston twenty years ago. और he had never altogether lost, उसने मतलब लॉस नहीं किया, खोया नहीं है क्या, the American accent, American style में जो बोलने का तरीका है उसने वह खोया नहीं है। And he had brought to Paris, वह पेरिस लाया गया था फ्रॉम बोस्टन, बोस्टन से उस वह पेरिस आया था। एंड ट्वेंटी ईयर्स एगो, बीस साल पहले वह आया हुआ था।
You are disappointed, Ausable said weakly over his shoulders. कि तुम मतलब डिसअपॉइंटेड हो आ, क्योंकि अब यहाँ पे Ausable said wheezily wheezily means सांस लेते हुए बोलना कि ज़ोर से सांस लेते हुए बोलना ओवर his shoulder shoulders को थोड़ा उठा के जब हम सांस लेते हुए बोलते हैं वैसे। एंड you are disappointed तुम डिसअपॉइंटेड हो मतलब है कि तुम जो चाहते थे और जैसा तुमने सोचा था वो सारी चीज़ें तो हो नहीं रही हैं। And you were told that I was a secret agent a spy dealing in espionage and danger और तुमको कहा गया होगा कि I was a secret agent कि मैं एक सीक्रेट एजेंट हूँ, एक स्पाई हूँ और dealing in espionage espionage means जासूसी ओके तो मैं ये सब चीज़ में डील करता हूँ एंड डेंजर और डेंजर से मैं खेलता हूँ okay and you wished to meet me because you are a writer young and romantic और तुम मुझसे मिलना चाहते थे क्योंकि तुम एक राइटर हो यंग हो और रोमांटिक हो। रोमांटिक मीन्स यहाँ पे imaginative. And you envisioned mysterious figures in the night, the crack of pistols, drugs in the wine. And you envisioned envision means मतलब जैसा विजन हम रखते हैं कि जैसा हम सोचते हैं, क्या सोचते हैं कि mysterious figure in the night कि मतलब हमारी जो पर्सनैलिटी होगी क्या होगी, थोड़ी सी मिस्टीरियस होगी, समझने में दिक्कत होगी। द क्रैक ऑफ़ पिस्टल्स और हमारे पास क्या होंगे, पिस्टल्स होंगे, हम पिस्टल्स चलाते हुए दिखेंगे, ठीक। ड्रग्स इन द वाइन और वाइन वगैरह होंगी, ड्रग्स वगैरह मतलब दिखेंगे हमारे आसपास। ऐसा जब हम डिटेक्टिव को देखते हैं तो क्या देख पाते हैं कि बहुत ही मिस्टीरियस हैं, समझने में हमें दिक्कत होती है क्या सोच रहे हैं, कैसे काम कर रहे हैं, और पिस्टल्स लिए हुए होते हैं हमेशा, और उनके आसपास कहीं ड्रग्स की इधर उधर वाइन वगैरह की बातें होती हैं, ये सब वो लोग मिलते हैं उन्हें, ये सब चीज़ें। And instead you have spent a dull evening in the French music hall with a sloppy fat man who, instead of having messages slipped into his hand by dark-eyed beauties, gets only a prosaic telephone call making an appointment in his room. अब इसके अलावा you have spent a dull evening कि तुमने एक बहुत ही डल इवनिंग बिताई in a French French music hall French music hall में with a sloppy fat man. Sloppy means carelessly जो ड्रेस्ड होते हैं, मतलब सही से जिसने ड्रेस नहीं पहना है ऐसे मोटे व्यक्ति के साथ तुम मिले।
Instead of having messages, और क्या जो मैसेज वगैरह आते हैं ना, अब डिटेक्टिव के पास मैसेज कैसे आते हैं? Slipped into his hand by dark eyed beauties. Beauties means girls जो कि बहुत ही डार्क आइड हैं, बहुत ब्यूटीफुल गर्ल्स हैं, उनके द्वारा हमें कोई स्लिप दी जाती है जिसके द्वारा हम मैसेज को प्राप्त करते हैं। ऐसा तुमने सोचा होगा, लेकिन क्या हो रहा है कि gets only a prosaic telephone call, कि मैं क्या पाता हूँ, prosaic means ordinary telephone call, मेरे पास बस टेलीफोन कॉल आती है सामान्य सी, और मेकिंग एन अपॉइंटमेंट, और मैं उसी से अपॉइंटमेंट अपॉइंटमेंट लेता हूँ अपने रूम में। And you have been bored, और तुम क्या हो गए हो, बोर हो गए हो मेरे साथ रहते रहते। The fat man chuckles to himself as he unlocked the door of his room and stood aside to let his frustrated guest enter. अब यहाँ पे चकल्ड मीन्स होता है, चकल्ड मीन्स लाफ्ट क्वाइटली, अब विदाउट ओपनिंग माउथ, अब बिना मुंह अपना खोले वह हंसता है। The fat man chuckled to himself, अपने में ही हंस रहा है। He unlocked the door of his room, अब वह अपने रूम का दरवाजा खोलता है एंड स्टूड असाइड, और एक किनारे खड़ा हो जाता है। To let his frustrated guest enter, ताकि उसका जो फ्रस्ट्रेटेड गेस्ट है, जो फॉलर है, वह इंटर हो जाए, अंदर आ जाए। You are disillusioned, तुम्हें भ्रमित किया गया है। ऑजेबल टोल्ड हिम, ऑजेबल ने फॉलर से कहा। But take cheer my young friend, लेकिन तुम परेशान ना हो, चिल करो my young friend. Presently you will see a paper, अभी तुम एक पेपर देखोगे, अ क्वाइट इम्पॉर्टेंट पेपर, जो कि बहुत ही इम्पॉर्टेंट पेपर है। For for which several men and women have risked their lives come to me. अब जिसके लिए जो पेपर है, ऑडिबल के पास जो पेपर है, उसके लिए बहुत सारे मेन एंड वुमन ने अपने लाइफ को रिस्क में डाल दिया है। कम टू मी, अब मेरे साथ आओ। And some day soon that paper may well affect the course of history, और एक दिन ऐसा होगा कि वो उस पेपर की वजह से हमारे होल हिस्ट्री पर प्रभाव पड़ेगा, कुछ होगा। In that thought is drama is there not.
As he spoke Audible closed the door behind him. और जैसे ही वह ये सब बोलता है ऑडिबल दरवाजे को बंद करता है। Then he switched on the light. फिर उसके बाद वह लाइट जलाता है। And as the light came on Fowler had his first authentic thrill of the day. और जैसे ही लाइट जलती है फॉलर अपने दिन का, उस दिन का क्या कर पाता है, पहला ऑथेंटिक थ्रिल, मतलब authentic means genuine, excitement, thrill means excitement, या फिर ऐसा कुछ जो कि क्या हो, थोड़ा सा डरावना हो, वैसा चीज वह अब अनुभव करने उसे मिलेगा। For half way across the room, अब उस रूम में क्या होता है, a small automatic pistol in his hand stood a man. अब एक मैन है, उसके पास एक ऑटोमेटिक पिस्तौल है और स्टूड अ मैन, और एक आदमी वहां पर खड़ा है अपने हाथ में गन लिए हुए। यह जो ऐसे देख रहे हैं हम लोग, अपने हाथ पर गन लिए हुए यह खड़ा है। Ausable blinked a few times. Ausable क्या करता है, ब्लिंक करता है। ब्लिंक मीन्स आंखें झपकाना, आंखें झपकाता है मतलब सरप्राइज हो जाता है। मैक्स ही वीज्ड, मैक्स तुम, वीज्ड मीन्स चिल्लाकर बोलना। You gave me a, you gave me quite a start, कि तुमने तो मुझे सरप्राइज ही कर दिया। वह मैक्स बोलता है सरप्राइज होके, और you gave me quite a start, कि मैं बहुत सरप्राइज हूँ तुम्हें देख के। I thought you were in Berlin, मुझे तो लगा कि तुम बर्लिन में हो। What are you doing here in my room, कि तुम मेरे रूम में क्या कर रहे हो। नाउ अब यहाँ पे कुछ मैक्स के बारे में है कि मैक्स कैसा है, क्या है। Max was slender, a little less than tall, with features that suggested slightly the crafty, pointed uh, countenance of a fox. अब Max was a slender. Slender means lean and thin, मतलब बहुत ज़्यादा पतला दुबला नहीं है, ठीक है। और a little less than tall, और टॉल होने से क्या है, थोड़ा सा कम टॉल है। ऐसे जो आप देख पा रहे हैं यहाँ पर, इससे कम से कम इस राइटर से थोड़ा सा कम ये टॉल है। Okay, and यहाँ पे with features that suggested slightly the crafty, और वह देखने में कैसा लग रहा है, बहुत ही क्लेवर है। And pointed countenance of a fox, countenance means होता है जो उसका फेशियल एक्सप्रेशन है कैसा है, एक फॉक्स की, फॉक्स की तरह, एक लोमड़ी की तरह है। मतलब वो देखने में बहुत ही चतुर चालाक है और ठीक ठाक लंबा है और, और पतला है। And there was about him aside from the gun nothing specially menacing. अब यहाँ से हम अर्थ निकालना शुरू करेंगे। नथिंग स्पेशली मिनासिंग, कुछ भी मिनासिंग नहीं है, कुछ भी मतलब उसके अंदर खतरनाक नहीं दिख रहा है, सिर्फ किसके अलावा, aside from the gun, gun के अलावा उसको देखने पर वह बिल्कुल भी खतरनाक नहीं दिख रहा है। And there was about him, वह उसके बारे में अब क्या बता रहे हैं कि नथिंग स्पेशली मिनासिंग, कुछ भी खतरनाक जैसा और कुछ थ्रेटनिंग जैसा कुछ हमें दिख नहीं रहा है सिर्फ गन के अलावा। The report ही मर्मर्ड, वह बुदबुदाया कि रिपोर्ट मुझे चाहिए। The report that is being brought to you tonight concerning, uh, some new missiles, जो वह रिपोर्ट जो कि तुम्हारे पास है, जो तुम रखे हो, लाए हो, and you tonight concerning some missiles, उसमें कुछ मिसाइल्स के बारे में कहा गया है। I thought I would take it from you, और मैं सोच रहा हूँ कि मैं तुमसे वह रिपोर्ट ले लूँ। And it will be suffer safer in my hands than in yours, और यह जो रिपोर्ट है वह मेरे हाथ में ज़्यादा सेफ रहेगी तुम्हारे हाथों की अपेक्षा। Ausable moved to an arm chair and sat down heavily. अब ऑसेबल क्या करता है, अपने एक आर्म चेयर पर बैठ जाता है और अब मोटा है तो sat down heavily. And I am, I am going to raise the devil with the management this time and you can bet on it. और I am going to raise the devil, raise the devil means to complain, मैं कंप्लेन करने जा रहा हूँ with the management this time, इस समय मैं उनसे कंप्लेन जरूर करूँगा। And you can bet on it, और तुम मुझसे शर्त लगा सकते हो। He said grimly, अब इस समय और ऑजेबल क्या है, बहुत ही ग्रिमली मतलब सीरियसली बोल रहा है। This is the second time in a month that somebody has got into my room through that new, uh, nuisance of the balcony. और यह दूसरी बार है कि कोई मेरे रूम पर आया हुआ है उस nuisance means troublesome of the balcony. वो बालकनी ऐसी हो गई है कि मुझे मतलब ट्रबल क्रिएट करती है। न्यूसेंस मीन्स ट्रबल, किसी चीज़ से जिससे ट्रबल क्रिएट हो, तो उस बालकनी से यह, अ, इस मंथ का दूसरा टाइम हो गया है कि कोई आया है।
Fowler's eyes went to the single window of the room. अब फॉलर्स की आंखें कहाँ चली जाती हैं? जो सिंगल विंडो है उस रूम में, जो जो सिर्फ एक खिड़की है, उस रूम की तरफ उसकी नज़र पड़ती है। And it was an ordinary window, और जो यह विंडो होती है वह बहुत ही सामान्य रहती है। And against which now the night was proceeding blackly, और खिड़की के बाहर दिख रहा है एकदम नाइट दिख रही है, एकदम ब्लैक डार्क दिख रही है बाहर। बालकनी, मैक्स सेड। अब मैक्स कहता है बालकनी, कौन सी बालकनी? उसे मैक्स को नहीं पता है कि बालकनी भी है बाहर। विद अ राइजिंग इन्फेक्शन, वह बहुत आश्चर्यचकित होके कहता है, अपने टोन को चेंज करके बोलता है, नो आ पास की, नहीं नहीं मैं बालकनी से नहीं आया हूँ, मेरे पास पास की है, एक मास्टर की है जिससे मैं आया हूँ। I did not know about the balcony, और मैं नहीं जानता था इस बालकनी के बारे में। It might have saved me some trouble had I known, और अगर मैं ये सब जानता तो मेरा कुछ समय क्या होता, बच जाता, कुछ मैं मतलब कुछ ट्रबल होने से भी बच जाता, जो मैंने इतने मेहनत करी वो सब चीज़ें क्या हो जाती, बट बच जाता। It's not my balcony. अब यहाँ पे ऑजेबल बोलता है कि यह मेरी बालकनी नहीं है। Ausable said with extreme irritation, irritate होके बोलता है। It belongs to the next apartment. अब जो बालकनी है उसके खिड़की के बाहर, तो ऑजेबल बोल रहा है तो it's belong to the next apartment, ये जो बालकनी है नेक्स्ट अपार्टमेंट से बिलोंग करती है, वहां से टच्ड है। And he glance explanatory at Flower. अब वह आ, क्या करता है, एक्सप्लेन करते हुए, ग्लांस मीन्स नजर डालना, फ्लावर की तरफ देखते हुए बोल रहा है, you see he said this room used to be part of a large unit. तुम देखो, आ, फिर उसका तो ऑजेबल और बोलता है कि this room use to be part of a large unit, और जो यह रूम है जिस रूम में ऑजेबल रहता है यह एक लार्ज यूनिट का पार्ट था। And the next room through that room there, और जो नेक्स्ट रूम है, जो बगल वाला रूम है उसी का पार्ट था, पहले दीवार नहीं थी, और यह डोर से हम लोग इस रूम से उस रूम में जाते हैं। And use to be living room, और पहले हु, यह क्या हुआ हुआ करता था, लिविंग रूम हुआ करता था। And it had the balcony, और इसकी इसमें एक बालकनी थी, which extend under my window now, और जो बगल का रूम है उसमें जो एक बालकनी है उसकी बालकनी मेरे रूम तक एक्सटेंड होती है, ठीक है, आती है। And you can get into it, और तुम उस बालकनी में जा सकते हो।
From the empty room, उस एम्प्टी रूम से, उस खाली रूम से जा सकते हो। And two doors down, to दो डोर से होते हुए, दो दरवाजों को होते हुए हम उस बालकनी में दूसरे रूम से जा सकते हैं। And somebody did last month, और ऐसा ही एक लोगों ने लास्ट मंथ में किया था। The management promise to block it off, और मैनेजमेंट ने प्रॉमिस किया था कि इसको बंद कर देंगे, बट they haven't, लेकिन अभी भी उन्होंने ये काम नहीं किया है। Max glanced at Fowler, अब मैक्स फॉलर की तरफ देखता है, who was standing swiftly not far from Ausable. अब ये फॉलर जो है स्टैंडिंग स्विफ्टली, बहुत ही मतलब बिना हिले डुले क्या है, खड़ा है, not far from Audible, Audible से दूर नहीं है, नज़दीक ही उसके खड़ा है क्योंकि वो डरा हुआ है। And wave the gun with a commanding gestures, और अपना जो गन है वह वेव्ड मतलब घुमाते हुए और कमांड करता है। मैक्स क्या कहता है, please sit down he said, वो कहता है प्लीज बैठ जाओ तुम। We have a wait for half an hour I think, और मुझे लगता है कि हमें आधे घंटे वेट करना चाहिए। Thirty one minute Ausable said moodily. अब ऑजेबल बोलता है कि नहीं, हाफ आवर नहीं, half hour means thirty minute, thirty minute नहीं, thirty one minute. The appointment was for twelve thirty. I wish I knew how you learn about the report Max. अब मैक्स बोलता है appointment was for twelve thirty, appointment है हमारी कितने बजे, ट्वेल्व थर्टी के, साढ़े बारह बजे है। I wish I knew how you learn about the report Max. Max कहता है कि काश मैं जान पाता कि तुमने इस रिपोर्ट को कहाँ से प्राप्त किया, कैसे जाना। Little spy smiled evilly. No no, यहाँ पे गलती हो गई। The appointment was for twelve thirty. Ausable ही बोल रहा है कि अपॉइंटमेंट क्या है, ट्वेल्व थर्टी पर है। And I wish I knew how you learn about the report Max, कि मैं अगर जान पाता कि तुमको यह रिपोर्ट के बारे में तुम कहाँ से पता पाए मैक्स। ऑजेबल बोलता है कि काश मैं यह जान पाता कि तुम्हें कहाँ से जानकारी मिली इस रिपोर्ट के बारे में। The little spy smiled evilly. अब यहाँ पे जो मैक्स है स्माइल कर रहा है थोड़ा सा बदमाश के रूप में। And we wish we knew how your people got the report, और मैं मतलब यह जानना चाहता हूँ कि तुम्हारे पीपल ने यह रिपोर्ट कहाँ से पाई। अब मैक्स बोल रहा है कि मैं यह जानना चाहता हूँ कि तुम्हारे पीपल, तुम्हारे लोगों ने यह रिपोर्ट कहाँ से पाई। अब दोनों दोनों के बारे में जानना चाहते हैं। अब मैक्स के पास तो रिपोर्ट नहीं है, लेकिन मैक्स जानना चाहता है कि ऑजेबल के पास ये रिपोर्ट कहाँ से आई। ऑजेबल जानना चाहता है कि मैक्स को किसने बताया।
But no harm has been done, अभी भी कोई देरी नहीं हुई है। I will get it back tonight, अब मैं आज इस रिपोर्ट को ले जाऊंगा। What is that, who is at the door? अरे वहां क्या है, डोर पर कौन है? Fowler jumped at the sudden knocking at the door. अब फॉलर तो पहले से ही डरा हुआ है और जैसे ही डोर पर नॉक होती है वो और डर के क्या होता है, थोड़ा सा जंप्ड हो जाता है। सडन, सडन नॉकिंग, अचानक नॉक करते हुए तुरंत जंप हो जाता है। ऑजेबल जस्ट स्माइल, ऑजेबल क्या होता है, स्माइल करता है। That will be the police, कि वहां पर कौन है, पुलिस है। He said I thought that such an important paper as the one we are waiting for should have a little extra protection. और मुझे लगता है कि अब जो ये इम्पोर्टेंट पेपर्स मेरे पास हैं तो उसके लिए क्या है, waiting for should have a little extra protection, कि हमें एक्स्ट्रा प्रोटेक्शन इन रिपोर्ट्स को देनी चाहिए। तो I told them to check on me to make sure everything was all right. इसलिए मैंने पुलिस वालों को कहा है कि मुझे समय समय आकर चेक करें ताकि, अ, मेक श्योर एवरीथिंग, कि आपको श्योर हो जाए कि चलो अब सब, सब चीज़ ठीक, क्योंकि ये लोग, अ, एक एजेंट है तो इनके ऊपर हमेशा खतरा मतलब मंडराता रहता है कि कोई आके मार ना दे, कोई कुछ कर ना दे, कोई नॉलेज निकाल ना ले। इसलिए वह ऑजेबल बोला कि मैंने ही पुलिस बुलाई है ताकि वह मुझे कुछ कुछ समय में आके मुझे चेक करे, तो इसलिए पुलिस आई है चेक करने। Max bit his lip nervously. अब मैक्स नर्वस हो रहा है और अपने इमोशंस को छुपा रहा है, एक्सप्रेशन को छुपा रहा है। द नॉकिंग वॉज रिपीटेड, और बार बार अब क्या हो रहा है, दरवाजा नॉक हो रहा है। And what will, uh, you do now Max, Ausable asked. अब ऑजेबल पूछता है अब तुम क्या करोगे Max? If I do not answer the door they will enter anyway. अगर मैं आंसर नहीं करता हूँ, दरवाजा मैं नहीं खोलता हूँ, तो वो किसी भी तरह, अ, इंटर हो जाएंगे। The door is unlocked. अब वैसे भी डोर, डोर क्या है, खुला हुआ है, अनलॉक्ड है, अंदर से लॉक्ड नहीं है, क्योंकि जब ये लोग, अ, दरवाजा बंद करके जैसे ही स्विच ऑन किए थे तो मैक्स को देखे थे तो दरवाजा अंदर से बंद वो लोग नहीं किए थे, बस मतलब उन्होंने लगा दिया था। And they will not hesitate to shoot you, और उन्हें कोई भी दिक्कत नहीं होगी तुम्हें शूट करने में, हेजिटेट कोई भी हिचकिचाहट नहीं होगी, वो डायरेक्ट तुम्हें शूट कर देंगे। Max face was black with anger As he backed swiftly toward the window he swung a leg over the sill. अब मैक्स फेस, अब मैक्स का फेस क्या हो गया है? ब्लैक विद एंगर, एकदम गुस्से में अब वह पागल हो गया है। एंड ही बैक्ड स्विफ्टली, अब वह तुरंत ही, तुरंत जल्दी से क्या करता है? बैक हो जाता है टू द विंडो, विंडो की तरफ चला जाता है। And he swung a leg, उसने अपना एक लेग को स्विंग कर लिया, मतलब लटका लिया है, खिड़की से बाहर की ओर एक लेग को लटका दिया है। ओवर द सिल, मतलब जैसे कि ये खिड़की है तो ये जो पा-, पार्ट है उसका वो क्या है? सिल है, तो उसने यहाँ पे ए-, एक पैर को यहाँ बाहर उसने लटका लिया है, ठीक, यहाँ पे वह बैठा हुआ है ऐसे। Send them away he warned, अब वह कहता है उसे, उन्हें दूर भेज दो। I will wait on the balcony, मैं तुम्हारा अब मैं तुम्हारा वेट करूँगा बालकनी में, और उन्हें कहो, उन्हें जाने के लिए कहो। सेंड देम अवे और I will shoot and take my chances, उन्हें भेजो नहीं तो मैं शूट करूँगा और मैं अपना जो भी मेरा मतलब मकसद है वो मैं पूरा करूँगा। टेक माई चांस मीन्स मैं रिस्क ले लूँगा। The knocking at the door became louder and a voice was raised, Mister Ausable, Mister Oliver. अब नॉकिंग बार बार हो रही है और लाउडर हो रही है, बहुत जल्दी जल्दी हो रही है। एंड वॉइस वॉज रेस्ड, और उनकी जो, उसकी जो आवाज़ है वह अब आती है क्या है, मिस्टर ऑजिबल, मिस्टर ऑजिबल, ऐसे, ठीक। अब ये देखिए, ये अपना एक पैर अपना बाहर निकाले हुए है और ये, ये पार्ट जो क्या है सिल है, सिल का पार्ट है, और ये दोनों यहाँ एक बैठा हुआ एक खड़े हुए हैं। Keeping his body twisted so that his gun still covered the fat man and his guest. अब देखिए ये ट्विस्टेड क्या है, ये जो अपना शरीर को ऐसे रखे हुए हैं ये क्या है, ट्विस्टेड है, घुमाए हुए हैं थोड़ा सा, ताकि सो that, ताकि हिज गन स्टिल कवर्ड, ताकि उसका गन से क्या हो, कवर्ड हो, ताकि उनको भी वह डराए रखे और अपना भी वह भागने में कामयाब हो जाए। The fat man and his guest, fat man के ऊपर, ऑसिबल के ऊपर और उसके गेस्ट के ऊपर, फॉलर के ऊपर। The man at the window grasp the frame with his free, with his free hand to support himself. अब वह क्या करता है कि, uh, the man at the window, अब वह विंडो पर है, खिड़की पर है, ग्रास्प द फ्रेम, वह फ्रेम को पकड़ लेता है विद हिज फ्री हैंड। अब एक हैंड में गन है और एक हैंड में जिसमें गन नहीं, उस हैंड से पकड़ लेता है टू सपोर्ट अपने आप को सपोर्ट, सपोर्ट करने के लिए। And then he swung his other leg, अब उसके बाद वह दूसरा लेग भी बाहर की तरफ लटका लेता है। And over the window sill. Window sill के ऊपर बैठ के अब वह अपने पैर क्या है लटका लेता है। The door door knob turn अब जो दरवाजे का जो डोर नॉब होता है वो क्या होता है टर्न हो जाता है, ठीक है। And swiftly Max pushed with his left hand to free himself from the shelf and drop into the balcony. अब जैसे ही वह जो दरवाजे का डोर नॉब होता है वह टर्न होता है तो स्विफ्टली मैक्स पुश्ड, अब मैक्स भी अपने आप को पुश कर देता है बाहर की तरफ कूदने के लिए। He left his hand to free himself, अब वह अपने हाथ भी छोड़ देता है और वह कूद जाता है फ्रॉम the सिल, सिल से कूद जाता है and drop to the balcony, balcony में कूद जाता है। एंड then he dropped, और वह जैसे ही आ, मतलब कूदता है, ही स्क्रीम्ड, वह चिल्लाता है, श्रीली बहुत तेज से जोर से वह चिल्लाता है। The door opened and a waiter stood there with a tray. अब डोर दरवाजा खुलता है, एक वेटर खड़ा रहता है ट्रे लिए हुए, a bottle and two glasses, और उस ट्रे में एक बॉटल है और दो गिलास है। Here is the drink you ordered for when you return. यहाँ यह ड्रिंक है जो आपने ऑर्डर की थी जब आप वापस आए थे। He said, उस वेटर ने कहा, and set the tray on the table, और उसने ट्रे को टेबल में रख दी। And deftly uncorked the bottle, और quickly, deftly means quickly, uncorked means open, open किया उसने बॉटल को, एंड लेफ्ट द रूम, और वह रूम छोड़कर चला गया। White faced Fowler stared after him. अब जो व्हाइट फेस्ड फॉलर था वह तो डरा हुआ है, व्हाइट फेस मीन्स पेल हो गया, एकदम पीला पड़ गया उसका शरीर। स्टेयर्ड एट हिम, उसकी तरफ घूरता है ऑजेबल की तरफ। But he stammered the police, अब वह कहता है कि आ, मतलब हकलाते हुए कहता है पुलिस, तुमने तो कहा था police. There were no police Ausable sighs, sighs means एकदम हाँ करके बोलते हैं ना। देयर वर नो पुलिस, अरे कोई पुलिस नहीं है। Only Henry whom I expecting, और मुझे तो पता था कि हेनरी ही आने वाला है। And but won't that man out on the balcony, Fowler began. अब फॉलर कहता है अरे वो जो बाल बालकनी के बाहर तो वो अभी भी है, खतरा खतरा तो अभी भी हमारे ऊपर मंडरा रहा है, वो तो फिर से वापस आ सकता है। नो नो सेड ऑजेबल, ऑजेबल कहता है कि नहीं अब वह नहीं आएगा। He he will not return, अब वह वापस नहीं आएगा। You see my friend, my young friend, there is no balcony. अब तुम देखो मेरे यंग फ्रेंड कि वहाँ पर कोई भी बालकनी नहीं है। अब बालकनी नहीं है इसका मतलब तो वह नीचे गिर गया, छह मंजिला ऊपर से वह नीचे गिर गया, अब वह हो गया होगा, वह खत्म हो गया होगा। He is no more.
एंड यहाँ पे कुछ मीनिंग्स हैं इस लेसन से रिलेटेड, जो कि romantic means imaginative, having a fantastic view of reality. Passably means just well enough, tolerably well, ठीक ठाक बोल लेता है जब वो फ्रेंच वगैरह बोलता है तो। एंड स्पिनेज मीन्स स्पाइंग, जासूसी। Sloppy means carelessly dress. Prosaic means ordinary. Chuckled means laughed quietly. Weaseled means spoke breathing noisily and heavily. Missiles means weapons directed by remote control or automatically. And shrilly means piercing in a high pitch. बहुत तीखी जो साउंड होती है वो क्या होती है? श्रिल होती है। Okay, now thanks for watching this video and please like and subscribe my channel. Thank you so much.